भूकंप सबसे विनाशकारी और अप्रत्याशित प्राकृतिक आपदाओं में से एक है जो हो सकती हैं। वे पृथ्वी की सतह के नीचे टेक्टोनिक प्लेटों की गति के कारण होते हैं और इसके परिणामस्वरूप जीवन, संपत्ति की क्षति और आर्थिक व्यवधान का महत्वपूर्ण नुकसान हो सकता है। भूकंपों के कारणों को समझना उनके प्रभावों की भविष्यवाणी करने और उन्हें कम करने के लिए आवश्यक है। भूकंप का एक मुख्य कारण प्लेट टेक्टोनिक्स है। पृथ्वी की सतह कई बड़ी प्लेटों से बनी है जो लगातार एक दूसरे से आगे बढ़ रही हैं, टकरा रही हैं और फिसल रही हैं। जब दो प्लेटें आपस में टकराती हैं तो दबाव बनता है और अंततः भूकंप के रूप में बाहर निकलता है। इस प्रकार के भूकंप को स्ट्राइक स्लिप भूकंप के रूप में जाना जाता है और यह भूकंप का सबसे सामान्य प्रकार है। भूकंप का एक अन्य कारण पृथ्वी की सतह के नीचे मैग्मा की गति है। जब मैग्मा पृथ्वी की पपड़ी के माध्यम से चलता है तो यह जमीन को हिला सकता है और इसके परिणामस्वरूप भूकंप आ सकता है। इस प्रकार के भूकंप को ज्वालामुखीय भूकंप के रूप में जाना जाता है और यह अक्सर ज्वालामुखी गतिविधि से जुड़ा होता है। भूकंप का एक अन्य कारण पृथ्वी की सतह के नीचे पानी, तेल या गैस जैसे तरल पदार्थों की आवाजाही है। जब तरल पदार्थ पृथ्वी की पपड़ी के माध्यम से चलते हैं तो वे जमीन को हिला सकते हैं और भूकंप का कारण बन सकते हैं। इस प्रकार के भूकंप को द्रव प्रेरित भूकंप के रूप में जाना जाता है और यह अक्सर तेल और गैस ड्रिलिंग जैसी मानवीय गतिविधियों से जुड़ा होता है। अंत में, भूकंप मानवीय गतिविधियों के कारण भी हो सकते हैं, जैसे बड़ी इमारतों, बांधों और भूमिगत सुरंगों का निर्माण। इन गतिविधियों के कारण जमीन हिल सकती है और भूकंप आ सकता है, जिसे प्रेरित भूकंप के रूप में जाना जाता है। अंत में, भूकंप विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक और मानवीय कारकों के कारण होते हैं, जिनमें प्लेट टेक्टोनिक्स, ज्वालामुखी गतिविधि, द्रव गति और मानवीय गतिविधियां शामिल हैं। भूकंपों के कारणों को समझना उनके प्रभावों की भविष्यवाणी करने और उन्हें कम करने और जीवन और संपत्ति की रक्षा करने के लिए आवश्यक है। भूकंप आने से पहले सटीक समय और स्थान की सटीक भविष्यवाणी करना वर्तमान में संभव नहीं है। हालांकि, ऐसी कई विधियां हैं जिनका उपयोग आसन्न भूकंप के संभावित संकेतों का पता लगाने के लिए किया जा सकता है, जिन्हें अग्रदूत के रूप में जाना जाता है, जो भूकंप आने से पहले कुछ चेतावनी प्रदान कर सकते हैं। इन विधियों में शामिल हैं भूकंपीय गतिविधि, भूकंपीय गतिविधि या पृथ्वी की पपड़ी के संचलन की निगरानी सिस्मोग्राफ का उपयोग करके की जा सकती है। किसी निश्चित क्षेत्र में भूकंपीय गतिविधि में वृद्धि यह संकेत दे सकती है कि निकट भविष्य में उस क्षेत्र में भूकंप आने की संभावना है। भू विरूपण भू विरूपण या पृथ्वी की सतह के आकार में परिवर्तन उपग्रह इमेजरी और जीपीएस का उपयोग करके पता लगाया जा सकता है। भू विरूपण भूकंप से पहले हो सकता है और यह संकेत दे सकता है कि उस क्षेत्र में भूकंप आने की संभावना है।
गैस उत्सर्जन। गैस उत्सर्जन में परिवर्तन जैसे कि रेडॉन या कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़े हुए स्तर भूकंप से पहले हो सकते हैं। सेंसर और निगरानी उपकरण का उपयोग करके इन परिवर्तनों का पता लगाया जा सकता है। जानवरों का व्यवहार। कुछ जानवरों को भूकंप से पहले अलग तरह से व्यवहार करते देखा गया है, जैसे कि उनकी आवाज में वृद्धि, उच्च भूमि पर जाना या किसी क्षेत्र को छोड़ना। कुछ शोधकर्ता भूकंप के संभावित संकेतक के रूप में जानवरों के व्यवहार का अध्ययन कर रहे हैं। यह नोट करना महत्वपूर्ण है कि ये विधियां अचूक नहीं है और भूकंप अभी भी बिना किसी ध्यान देने योग्य अग्रदूतों के हो सकता है। इसके अतिरिक्त इनमें से कई विधियां अभी भी अनुसंधान के चरण में हैं और उनकी विश्वसनीयता और सटीकता अभी तक पूरी तरह से स्थापित नहीं हुई है। अंत में, जबकि वर्तमान में भूकंप के आने से पहले सटीक समय और स्थान की भविष्यवाणी करना संभव नहीं है, ऐसे कई तरीके हैं जिनका उपयोग आसन्न भूकंप के संभावित संकेतों का पता लगाने के लिए किया जा सकता है, जिन्हें अग्रदूत के रूप में जाना जाता है। हालांकि ये तरीके पुख्ता नहीं हैं और भूकंप की भविष्यवाणी की सटीकता में सुधार के लिए और अधिक शोध की आवश्यकता है। अगर भूकंप आता है तो खुद को और दूसरों को बचाने के लिए तुरंत कार्रवाई करना महत्वपूर्ण है। भूकंप के दौरान सुरक्षित रहने में मदद के लिए आप यहाँ कुछ कदम उठा सकते हैं। गिराएं, ढकें और पकड़ कर रखें। यदि आप घर के अंदर हैं तो जमीन पर गिर जाएं, फर्नीचर के एक मजबूत टुकड़े जैसे डेस्क या टेबल के नीचे कवर करें और जब तक हिलना बंद न हो जाए तब तक उसे पकड़ कर रखें। यदि आप बाहर हैं तो इमारतों, बिजली की लाइनों और पेड़ों से दूर एक खुला क्षेत्र खोजें। शांत रहें। भूकंप के दौरान शांत और केंद्रित रहने की कोशिश करें। घबराएं या दौड़े नहीं, क्योंकि इससे आपके चोटिल होने का खतरा बढ़ सकता है। यदि आवश्यक हो तो खाली करें। यदि आप किसी ऐसी इमारत में हैं जो क्षतिग्रस्त है या आग लगी है, तो तुरंत खाली कर दें। लिफ्ट की जगह सीढ़ियों का इस्तेमाल करें, क्योंकि भूकंप के दौरान लिफ्ट फंस सकती है। तैयार रहें। एक आपातकालीन योजना तैयार करें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ इसका अभ्यास करें। सुनिश्चित करें कि आपके पास आपदा आपूर्ति किट है, जिसमें भोजन, पानी, प्राथमिक चिकित्सा आपूर्ति और एक फ्लैशलाइट शामिल है। स्थानीय अधिकारियों की बात सुनें। स्थानीय अधिकारियों की बात सुनें और उनके निर्देशों का पालन करें। वे निकासी मार्गों, आश्रय स्थलों और अन्य महत्वपूर्ण सूचनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे। आफ्टरशॉक्स। भूकंप के बाद ऐसे आफ्टरशॉक्स हो सकते हैं जो मुख्य भूकंप जितने मजबूत हो सकते हैं। उनके लिए तैयार रहें और वही सावधानी बरतें। चोटों की जांच करें। झटकों के रुकने के बाद खुद को और दूसरों को चोटों के लिए जांचें। किसी को भी चोट लगने पर प्राथमिक चिकित्सा प्रदान करें और यदि आवश्यक हो तो चिकित्सकीय ध्यान दें। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि भूकंप किसी भी समय और बिना किसी चेतावनी के आ सकते हैं, इसलिए तैयार रहना महत्वपूर्ण है।
भूकंप के दौरान क्या करना है, यह जानकर आप खुद को और दूसरों को बचाने में मदद कर सकते हैं।